हेलो साथियों, नमस्कार। साथियों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से समझेंगे कि कैसे एक क्वांटिटी को दूसरी क्वांटिटी में बदलते हैं। जैसे मिलीमीटर को कैसे सेंटीमीटर में बदलते हैं या सेंटीमीटर को मिलीमीटर में या किलोमीटर में आपस में एक दूसरे में कैसे बदलते हैं। साथियों, ये टेबल है आपके सामने, millimetre, centimetre, decimetre, metre, decametre, hectometre और kilometre. M C D, millimetre, centimetre, decimetre, metre, decametre, hectometre और किलोमीटर। इसमें सबसे ऊपर सबसे छोटा है और सबसे नीचे सबसे बड़ा है। इसमें सबसे पहले ध्यान ये रखना है कि जब भी हम सबसे बड़े को छोटे में बदलते हैं तो गुना करते हैं और जब छोटे को बड़े में बदलते हैं तो भाग करते हैं। जैसे मीटर को सेंटीमीटर में बदलना है तो एक मीटर बराबर क्या हो जाएगा, दस गुना दस। कितनी सीढ़ी चढ़े हैं हम मीटर से? एक, दो, दो सीढ़ी चढ़े हैं, तो यानी कि कितने बार चले, दस गुना दस, तो एक मीटर बराबर दस गुना दस सेंटीमीटर यानी कि सौ सेंटीमीटर। ऐसे ही जब हम किलोमीटर को चेंज करेंगे मीटर में तो क्या करेंगे, हम देखेंगे कितनी सीढ़ी चढ़े, एक, दो, तीन, यानी कि दस गुना दस गुना दस यानी कि एक हज़ार मीटर। अब यदि हम छोटे को बदलते हैं बड़े में तो क्या करना होता है, हमें भाग करना होता है। जैसे मीटर को चेंज करना है किलोमीटर में तो हम देखेंगे कि मीटर से किलोमीटर पहुंचने पे कितनी सीढ़ी चढ़े, एक, दो, तीन, यानी दस गुना दस गुना दस, इसको भाग करेंगे तो one upon ten by ten by ten, यानी कि एक बटे एक हज़ार किलोमीटर। ऐसे ही जब हम डेकामीटर को चेंज करेंगे किलोमीटर में तो हमें देखना है कि कितनी सीढ़ी हम नीचे आए हैं, एक, दो, दो सीढ़ी आए हैं, तो एक बटा दस गुना दस किलोमीटर यानी कि एक बटा सौ किलोमीटर।